भले ही आप किस्मत या भाग्य में यकीन ना करते हो, पर इतना तो जरूर मानते होंगे कि कभी-कभी कुछ इत्तेफाक इस कदर रोंगटे खड़े कर देते हैं कि उन्हें किसी कारण या वजह से जोड़कर समझा पाना नामुमकिन होता है। परफेक्टली मैच करने वाली टाइमिंग से लेकर हैरान कर देने वाली ऐतिहासिक घटनाओं तक पेश हैं दसियों लाख में एक बार होने वाले कुछ ऐसे अनोखे इत्तेफाक जिन्हें खुद अपनी आंखों से देखे बगैर उन पर यकीन कर पाना मुश्किल है। आसमानी कनेक्शन। महान अमेरिकी लेखक मार्क ट्वेन को न सिर्फ उनकी किताबों के लिए बल्कि इसलिए भी याद रखा जाएगा कि उन्होंने जीते जी अपनी मौत के बारे में पहले से ही बता दिया था। मार्क का जन्म 30 नवंबर 1835 को आसमान में हेलीज कॉमेट नजर आने की थोड़ी देर बाद हुआ था। हेलीज कॉमेट हर 75 साल में केवल एक बार पृथ्वी पर नजर आता है। 1909 में इस महान लेखक ने लिखा कि अगर मैं हेलीज कॉमेट के साथ ही पृथ्वी छोड़कर नहीं गया तो ये मेरी जिंदगी की सबसे अफसोसनाक बात होगी। भगवान ने पहले से ही तय कर रखा है कि ये मेरे दो अनोखे रतन एक साथ धरती पर आए थे और उसे छोड़ेंगे भी एक साथ। अगले साल हेलीज कॉमेट फिर से आसमान में नजर आया, जो इस बार पहले से कहीं ज्यादा चमकीला था। कॉमेट नजर आने के अगले ही दिन यानी 21 अप्रैल 1910 को मार्क को दिल का दौरा पड़ा और वे इस दुनिया को हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। डेनिस द मेनेस। मशहूर cartoon character Dennis the Menace को भला कौन नहीं जानता। कंधों पे बांधने वाली पैंट पहने हुए सुनहरे बालों वाला ये लड़का और उसका कुत्ता रफ सालों से तरह-तरह की मुसीबतों में फंसते चले आ रहे हैं। पर कहीं हम काले काले स्पाइकी बाल और स्ट्राइप्स वाली टी शर्ट पहनने वाले डेनिस की बात तो नहीं कर रहे। आपको बता दें कि उन्नीस सौ इक्यावन में अमेरिकी कार्टूनिस्ट हैंक केचम ने अपने शरारती बेटे से प्रेरित होकर डेनिस द मेनेस कार्टून बनाने की ठानी और हमेशा मुसीबतों में घिरे रहने वाला ये लड़का 12 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को पहली बार अमेरिकी अखबारों के पन्नों पर प्रकट हुआ। पर केचम को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि समुद्र के उस पार ब्रिटेन की मशहूर कॉमिक स्ट्रिप बियानो भी डेनिस द मेनेस नाम के शरारती बच्चे और उसके पालतू कुत्ते नैशर पर आधारित एक नई कार्टून स्ट्रिप लॉन्च करने वाली थी। एक जैसे देखने वाले इन दो कार्टून की रिलीज में भले ही सिर्फ कुछ दिनों का अंतर रहा हो, पर इस बात की उम्मीद बहुत ही कम है कि दोनों में से किसी भी डिजाइनर को एक दूसरे के कार्टून्स के बारे में कुछ भी पता रहा होगा। डेनिस द मेनेस और डेनिस एंड नैशर दोनों ही आगे चलकर काफी हिट साबित हुए, लेकिन इन कार्टून्स को देखने वाले बहुत कम लोग ही शायद इस अनोखे इत्तेफाक से वाकिफ होंगे। बाल बाल बची मछली की जान। कहते हैं कि बिल्ली अपने कौतूहल के कारण मारी जाती है, पर यहाँ तो किसी बिल्ली के कौतूहल ने इस बेचारी मछली की जान खतरे में डाल दी है। एक पंजा मारा और मछली का बॉल सीधे जमीन पर आ गिरा। ये तो सभी जानते हैं कि बिल्लियां बड़ी शरारती होती हैं, लेकिन इन जनाब को बाद में अकल आई कि यदि घर में कोई फिश बॉल रखा हो तो उसे बिल्ली के साथ अकेला छोड़कर कभी नहीं जाना चाहिए।
वैसे इस मछली की किस्मत की भी दाद देनी पड़ेगी। बॉल सीधे मुँह के बल ज़मीन पर गिरा, फिर भी पानी और मछली दोनों ही एकदम सही सलामत बच गए। वैसे तो मैं ये सोच रहा हूँ कि बेचारे मालिक ने इस झमेले को आखिर सुलझाया कैसे होगा। लकी डॉलर, ज़्यादातर आशिक मिजाज लोग मानते हैं कि तकदीर उनके सच्चे प्रेमी से एक ना एक दिन उन्हें ज़रूर मिलवाएगी और ये किस्सा सुनने के बाद आपको इस बात पर पूरा यकीन हो जाएगा। काफ़ी टाइम से एस्टर को डेट करने के बाद पॉल ग्रेचन ने उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनने के लिए प्रपोज किया और एस्टर झट से मान गई। एक दिन किसी दुकान से लंच के लिए सैंडविच खरीदते वक्त पॉल को डॉलर की एक नोट मिली, जिस पर उनकी गर्लफ्रेंड एस्टर का नाम लिखा हुआ था। पॉल ने उस नोट को फ्रेम कराकर एस्टर को गिफ्ट करने के लिए रख दिया। एस्टर ने जब उस नोट को देखा तो वे दंग रह गईं और आगे चलकर इस डॉलर का किस्सा और भी दिलचस्प हो जाता है। एक दिन एस्टर ने पॉल को बताया कि अपने टीनेज ईयर्स में ब्रेकअप होने के बाद उनका दिल टूट गया था। उस वक्त उन्होंने एक नोट पर अपना नाम लिखकर खर्च कर दिया और प्रतिज्ञा की कि जो भी शख्स उन्हें वो नोट लौटाएगा, उसी से वो शादी करेंगी। इत्तेफाक से वही नोट वो था। चलो अच्छा हुआ कि पॉल को उस दिन सैंडविच खाने का मन हो गया, वरना बेचारा अपनी गर्लफ्रेंड से शादी भी नहीं कर पाता। परफेक्ट टाइमिंग। फोटोग्राफी का शौक रखने वाले हर शख्स के मन में कोई ना कोई ड्रीम शॉट ज़रूर होता है और फोटोग्राफर बेनेट क्रिश्चियनसेन का सपना था कि आसमान से गिरने वाली बिजली को अपने कैमरे में कैद करना। करीब एक साल तक अपने परफेक्ट शॉट की तलाश में भटकने के बाद एक तूफानी रात को जब बेनेट बंदरगाह के रास्ते होते हुए पैदल अपने घर की तरफ़ जा रहे थे तो उन्हें अपना मनपसंद शॉट आखिर मिल गया। वैसे तो ये शॉट खुद अपने आप में लाजवाब है, लेकिन घर पहुँचने के बाद पता चला कि ये फ़ोटो असल में कितनी ज़्यादा नायाब थी। बेनेट के भाई ने पाया कि फ़ोटो के निचले बाएँ कोने में नज़र आ रहा बंदरगाह में खड़ी एक नाव पर एक परफेक्ट टाइमिंग लिखा हुआ था। क्या आपने कभी सुना है कि एक नाव किसी को कामयाबी की बधाई दे रही हो? जुड़वा कुत्ते। आँख के बदले आँख वाली कहावत तो आपने ज़रूर सुनी होगी, और जब हूबहू एक दूसरे जैसे दिखने वाले एक आँख वाले ये दो कुत्ते जब आमने सामने आए तो मानो ये कहावत एकदम से सच हो उठी। फ़ोटो में बाईं ओर नज़र आ रहे प्यारे से कैवेलियर स्पेनियल का नाम है फ्लर्ट, क्योंकि उसे देखने पर लगता है मानो वो आँख मार रहा हो। एक दिन फ्लर्ट शॉपिंग कोर्ट में बैठकर मज़े से मॉल की सैर कर रही थी, तभी उसकी मुठभेड़ हूबहू खुद जैसे दिखने वाले कुत्ते से हुई जिसकी अपोजिट आँख गायब थी। इस कमाल के सहयोग ने या तो इन दोनों कुत्तों को एक दूसरे के करीब ला दिया होगा या फिर इन दोनों के बीच में तनातनी बढ़ गई होगी, क्योंकि दोनों के पास एक ऐसी चीज़ थी जो कि दूसरे को बड़ी शिद्दत से चाहिए थी। अंतिम आरामगाह। 1914 से लेकर 1918 के बीच दूसरे विश्व युद्ध के दौरान करीब सात लाख ब्रिटिश सैनिक मारे गए, जिनकी कब्रें लगभग पूरे यूरोप में बिखरी पड़ी हैं। लेकिन बेल्जियम की सेंट सिम्फोरिन नामक कब्रिस्तान में दो ऐसी अनोखी कब्रें स्थित हैं, जिनके बारे में जानकर कोई भी आश्चर्यचकित रह जाएगा।
21 अगस्त 1914 को दूसरे विश्व युद्ध में मारा जाने वाला पहला ब्रिटिश सैनिक प्राइवेट जॉन पार और 11 नवंबर 1918 की सुबह साढ़े नौ बजे युद्ध विराम समझौते पर हस्ताक्षर किए जाने से ठीक पहले मारा जाने वाला आखिरी ब्रिटिश सैनिक जॉर्ज एलिसन इस कब्रिस्तान में एक दूसरे से महज 15 फीट की दूरी पर दफन है। किसी किताब के पहले और आखिरी पन्ने की तरह एक दूसरे के सामने स्थित ये दो कब्रें ब्रिटेन की जनता को और देश के इतिहास के सबसे खराब दौर की शुरुआत और खात्मे के बारे में हमेशा याद दिलाती रहेंगी। चौराहे पे मुर्गे ने काटा रास्ता। ब्रिटेन में एक पुराना चुटकुला प्रचलित है जिसमें किसी मुर्गे के रोड क्रॉस करने की बात का मजाक बनाया जाता है, पर यह फोटो क्लिक करने वाले भाग्यशाली ड्राइवर के लिए वो चुटकुला वाकई एकदम सच साबित हो गया। सच बताइएगा, ऐसा कब होता है भाई कि आप चौराहे पर रेड सिग्नल देखकर रुक जाएँ और कोई मोटा ताजा मुर्गा मटकते हुए आपके सामने से निकल जाए? मेरे साथ तो ऐसा कभी नहीं हुआ और मुझे इंतजार है उस दिन का जब मुझे ये नजारा देखना नसीब होगा। बचपन में गुम हुई किताब मिली वापस। 1920 के दशक की बात है जब अमेरिकी नॉवेलिस्ट एन पैरिश अपने हस्बैंड के साथ पेरिस में छुट्टियाँ मनाने गईं। वहां शॉपिंग करते वक्त उन्हें किसी दुकान पर Jack Frost and other stories नामक किताब की एक पुरानी घिसी पिटी कॉपी नजर आई। किताब को उठाते हुए उन्होंने अपने पति को बताया कि बचपन में उनके पास ठीक ऐसी ही एक किताब हुआ करती थी, जिसके कारण इसे देखकर इनको अपने बचपन की याद आ रही थी। उनके हस्बैंड ने जब किताब का कवर खोला तो उस पर N Parrish 209 Weber Street Colorado Springs लिखा हुआ था। <laughs> जी हाँ, ये वही किताब थी जो बचपन में इनके पास हुआ करती थी। है ना ये एकदम चौंकाने वाली बात। बेशकीमती अंडा। रोजमर्रा में खाई जाने वाली चीजों को देखकर हम इतने आदी हो चुके हैं कि जब इस फोटो जैसा कुछ होता है तो हम उसे किसी चमत्कार से कम नहीं मानते। चार जर्दियों वाला ये अंडा सचमुच एक अद्भुत नजारा है, क्योंकि चार तो छोड़िए, महज दो जर्दियों वाले अंडों की तादाद भी सौ में केवल एक होती है। अंडों की जानकारी रखने वाले एक्सपर्ट्स की माने तो चार जर्दियों वाले अंडों की तादाद 1100 करोड़ में महज एक होती है। वाकई कमाल है भाई, उस हिसाब से देखा जाए तो ये अंडा दुनिया के कीमती से कीमती हीरे जवाहरात से भी ज्यादा अनोखा और कहीं ज्यादा था भाई। बेचारा Richard Parker. Edgar Allan Poe को भले ही इतिहास के सबसे मशहूर लेखकों में से एक माना जाता हो, पर सच तो यह है कि उन्होंने सिर्फ एक नॉवल लिखी जो कि 1838 में आने वाली the narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket थी। ये कहानी चार लोगों पर आधारित है जो अपना जहाज डूब जाने के कारण एक वीरान टापू पर फंस जाते हैं और जिंदा रहने के लिए एक दूसरे को खाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। फैसला करने के लिए उन्होंने तीलियां चुनने का उपाय निकाला और सबसे छोटी तीली चुनने वाले रिचर्ड पार्कर को बाकी तीन जिंदा खा गए। ये कहानी लिखे जाने के करीब 46 साल के बाद 5 जुलाई अठारह सौ चौरासी को द मिनगोनेट नाम की एक याच इंग्लैंड से ऑस्ट्रेलिया जाते वक्त रास्ते में दुर्घटनाग्रस्त हो गई और जिंदा बचने वाले चार यात्री एक छोटी सी लाइफ बोट में जमीन से करीब 700 मील दूर समुद्र में इधर उधर भटक रहे थे। उनमें से एक आदमी नाव से नीचे गिर गया और पेट में खारा पानी घुस जाने की वजह से बेहोश हो गया। बाकी के तीनों नाविक जिंदा रहने के लिए उस बेचारे को खा गए। पता है उस बेचारे का नाम क्या था? जी हाँ, कहानी में खाए जाने वाले बंदे की तरह इस बेचारे का नाम भी रिचर्ड पार्कर ही था। बाद में उन तीनों पर अपने साथी की हत्या का मुकदमा चला और दोषी करार देकर उनको जेल भेज दिया गया।
डार्ट बना मच्छर का काल। अगर आप एक मंझे हुए खिलाड़ी नहीं हैं तो डार्ट फेंकते वक्त बुलजाई को हिट करना आपके लिए बहुत मुश्किल साबित होगा, पर इस कमाल के निशानची ने तो उससे भी आगे जाते हुए अपने डार्ट से एक मच्छर को बोर्ड पर टांग दिया। मैं ये सोच रहा हूँ कि भाई बेचारा मच्छर पहले से ही बोर्ड पर बैठकर आराम कर रहा था या उड़ते हुए डार्ट के रास्ते में आ गया। खैर जो भी हो, मुझे तो यही सुकून है कि दुनिया के सामने इस अनोखे नज़ारे की सच्चाई साबित करने के लिए कम से कम एक पुख्ता सबूत के तौर पर हमारे पास ये फोटो तो मौजूद है। आसमान से टपकते बच्चे। सन 1937 में डेट्रॉइट में रहने वाले जोसेफ फिडलॉक रोज की तरह सड़क पर पैदल जा रहे थे, तभी एक बड़ी सी चीज उनके सर पर आ गिरी। पता चला कि बगल वाली बिल्डिंग की चौथी मंजिल की खिड़की से एक बच्चा गिरा था और जोसेफ के सिर से टकराने की वजह से उनकी जान बच गई, वरना सड़क पर टकराता तो चकनाचूर हो जाता। इस घटना के करीब एक साल बाद जोसेफ उसी एरिया की गली में झाड़ू लगा रहे थे, तभी बगल वाली बिल्डिंग की चौथी मंजिल से डेविड थॉमस नाम का एक दो साल का बच्चा नीचे गिरा और इस बार भी जोसेफ ने ही बच्चे की जान बचाई। एक बात तो तय है कि अगर आप 1930 के दशक में रहने वाली कोई लापरवाह माँ होती हैं तो आप ये दुआ जरूर करती हैं कि ये शख्स हर वक्त आपके बच्चे के आसपास मंडराता रहे। चौंकाने वाली ड्रेस। सुबह सुबह तैयार होने के लिए कपड़ा चुनते वक्त मौसम और मौके जैसी कई अलग अलग बातों को ध्यान में रखना होता है, पर ऐसा बहुत ही कम होता है कि हमें अपने ड्रेस की लुक और अपनी सराउंडिंग के मैच होने के बारे में सोचना पड़े। अब इस बेचारी टी शर्ट को ले लीजिए, जिस पर बनी धारियां उसके मिल्क शेक की कप पर बनी धारियों से हूबहू मैच खाती हैं, <laughs> यहाँ तक कि रंगों का क्रम भी। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उस दिन बेचारी को बहुत सफाई देनी पड़ी होगी कि वो उस मिल्क शेक की दुकान पे वेटर का काम नहीं करती। Clif energy bar. Clif bar एक बेहद स्वादिष्ट और पोषक एनर्जी बार है जो खोजियों और रोमांचकर्ताओं के लिए परफेक्ट साबित हो सकता है। क्या आप जानते हैं कि इस बार की जानी पहचानी पैकेट पर चट्टान से लटकते हुए आदमी का दृश्य इस बार को बनाने वाले शख्स द्वारा 1990 में की गई एक सचमुच की चढ़ाई से प्रेरित है? सोचिए ये क्लाइंबर कितना खुश हुआ होगा जब उसे पता चला कि सामने वाली चट्टान क्लिफ बार की पैकेट पर बनी चट्टान से ऐसे मेल खा रही है जैसे ये उसी सीन का हिस्सा हो। यहाँ तक कि दूर क्षितिज पर नजर आ रही पहाड़ियां भी हूबहू बार के पैकेट जैसी नजर आ रही हैं। ये तस्वीर इतनी परफेक्ट है कि इसे किसी मशहूर किताब में छापना चाहिए भाई। और शुक्र है कि उस दिन आसमान भी एकदम साफ और नीला था। विलियम वेस्ट। सन 1903 में विलियम वेस्ट नामक व्यक्ति को एक छोटे अपराध की सजा काटने के लिए लीवेनवर्थ भेज दिया गया, लेकिन वहां पहुंचने पर जब उसे बताया गया तो वो सन 1901 से ही उस जेल में निर्मम हत्या के अपराध की सजा काट रहा था। वो एकदम से दंग रह गया। उस जमाने में जेल में कैदियों का पंजीकरण करते वक्त उनकी पहचान स्थापित करने के लिए बर्टिलियन पद्धति का इस्तेमाल किया जाता था, जो केवल कैदियों के चेहरे की पिक्स और उनकी बॉडी के मेजरमेंट को ही कंसिडर करती थी। सच तो यह था कि विलियम इससे पहले भी कभी जेल गया नहीं था, पर उस जेल में विलियम वेस्ट नाम का एक दूसरा शख्स भी था जिसका बर्टिलियन रिकॉर्ड हूबहू विलियम जैसा था। दोनों में इतनी समानता थी कि उनको जुड़वा कहा जा सकता था, पर दोनों में किसी भी तरह का कोई संबंध नहीं था। जेल का स्टाफ शुरू में तो बहुत कंफ्यूज हुआ, पर कुछ देर के बाद वे समझ गए कि असल में वे दो अलग अलग कैदियों को हैंडल कर रहे थे।
इस घटना के बाद से अमेरिकी जेलों में फिंगरप्रिंट के ज़रिए कैदियों की पहचान रिकॉर्ड करने की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाने लगी। <laughs> मैं तो कहूँगा भाई, इस छोटे से संयोग के चलते होने वाला बदलाव हमारे नागरिक अधिकारों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हुआ। नज़रों को धोखा देने वाला स्विम सूट समुद्र किनारे बीच पर समय बिताना तो सबको अच्छा लगता है, लेकिन जब इस लड़की का शरीर तमाम लोगों की नज़रों के सामने से ओझल हो गया तो इसे ज़रूर शौक लगा होगा। अरे भाई, मैं मज़ाक कर रहा हूँ। असल में मैडम का स्विम सूट बीच की रेत और समुद्र के पानी से इस कदर मेल खा रहा है कि पहली नज़र में तो अच्छी से अच्छी निगाह वाला आदमी भी धोखा खा जाए। पर मैं तो सिर्फ़ यही सोच रहा हूँ कि ऐसी अजीब कलर की ड्रेस खरीदने की सलाह बेचारी को भला किसने दे डाली। डबल प्रपोजल। लोग अपने प्रपोजल को अच्छे से अच्छा बनाने के लिए एक से बढ़कर एक जतन करते हैं। वैसे तो सभी प्रपोजल रोमांस से भरपूर होते हैं, पर इस प्रपोजल में कुछ ऐसा संयोग हुआ जो सच्ची मोहब्बत की एक जीती जागती मिसाल बन गया। बेकी मैककेब और जेसा गिलेस्पी की पहली मुलाकात ग्रेजुएशन के दौरान कॉलेज में हुई थी और वे अपनी पहली डेट पर मेम्फिस चिड़ियाघर की सैर पर गई थी। पुरानी यादों को ताज़ा करने के लिए एक दिन जब दोनों ने फिर से उस चिड़ियाघर जाने का प्लान बनाया तो बेकी ने सोचा कि अपने लवर को शादी के लिए प्रपोज करने का इससे अच्छा और यादगार मौका भला क्या हो सकता है। बेकी ने अंगूठी को पीठ पीछे छिपा लिया और अपने दोस्तों को दूर से छिपकर फ़ोटो लेने को कहा। गिलेस्पी को प्रपोज करने के लिए बैकी जैसे ही अपने घुटनों को ज़मीन पर टिकाने ही वाली थी, वैसे ही गिलेस्पी ने हड़बड़ाकर अपने पर्स से एक अंगूठी निकाली, जिसे पहनाकर वे बेकी को शादी के लिए प्रपोज करना चाहती थी। कितनी कमाल की बात है ना कि दोनों प्रेमियों ने एक दूसरे को प्रपोज करने के लिए एक ही दिन, एक ही वक्त और एक ही तरीका चुना। जादुई क्षण। आप सोच रहे होंगे कि फ़ोटो में नज़र आ रहे पीटर पैन के अजीब से देखने वाले कैरेक्टर मिस्टर सनी को इग्नोर कर दिया जाए तो डिज्नीलैंड की इस पुरानी सी फ़ोटो में भला ऐसी क्या खास बात है। लेकिन ये फ़ोटो साबित करती है कि ये दुनिया असल में बहुत ही छोटी है। एलेक्स और डोना वोत्सिनाज अपनी शादी के जस्ट पहले एल्बम बनवाने के लिए अपने बचपन के पुराने फ़ोटोज़ खंगाल रहे थे। तभी डोना को सन 1980 की एक फ़ोटो मिली जिसमें वे पाँच साल की उम्र में अपने पिता के साथ डिज्नीलैंड घूमने गई थी। एलेक्स ने जब उस फ़ोटो को देखा तो वे एकदम से हक्का बक्का रह गए। फ़ोटो के बैकग्राउंड में उनके पिताजी तीन साल के नन्हे एलेक्स को स्ट्रॉलर में बिठाकर घूमते हुए नज़र आ रहे थे। कितनी हैरत की बात है कि पंद्रह साल पहले एलेक्स और डोना दोनों ही ना सिर्फ़ एक ही जगह मौजूद थे, बल्कि किस्मत से दोनों एक ही तस्वीर में कैद भी हो गए। अब तो भैया मुझे वाकई यकीन हो गया कि इस दुनिया में कोई भी इत्तेफाक पूरा असंभव नहीं है। इनमें से किस इत्तेफाक ने आपको सबसे ज़्यादा चौंकाया? अगर आपके साथ भी कभी कुछ ऐसा हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अभी शेयर कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए शुक्रिया।